दोस्तो नमस्कार दोस्तो हमारा भारत रहस्य के धरती है जहां इतियास की ऐसे रहस्य दफन है जो आपको कहीं और नहीं मिलेंगे लेकिन जितने रहस्य भारत के मंदिरों में देखने को मिलते हैं इतने तो कहीं और देखने को नहीं मिलते हैं दोस्तो भारत की ऐसे एक मंदिर में एक ऐसे अध्वुच सिबलिंग है जिसका आकर क्रमागत बढ़ रहा है हाँ इस सिबलिंग को दुनिया का एक लोता जिबित सिबलिंग कहा जाता है ये मंदिर मौझूद है मध्यप्रदेश के खजराओ में उस पूरे एरिया को वर्ल साइट घोषित के आजा चुका है क्योंकि यहां एक से बढ़कर एक सिल्प कला की नमना देखने को मिल जाएंगी दोस्तो इसे देखने के लिए दुनिया भर से भक्तों की भारी वीरी हर रोच यहां आती है इन्ही के बीच यहां स्थीद है मतेंगे स्वर मंदिर इस मंदि सिल्इंग हर साल एक इंच के बराबर बड़ा हो रहा है और हर साल इस मंदिर के पुजारी द्वारा इसे मापा छाता है और तो और परजटन विभाग के कर्मचारी भी हर साल उसे मापने आते हैं और इस दावेकोज उन्होंने सच माना है कहा जाता है कि यह सिबलिग ना श सिप के पास मरकत मनी थी जो उंधा ने द्वापर चिक में जेस्ट पांदर जुदिष्छिर को दी थी। ये मॉनी मतंग रोसी के पास थी इसलिए मंदीर का नाम मतंगयशवर मंदीर पड़ा। इसी मनी के कारण इस सिबलिंग का अगर हर सल बढ़ता है। इस मनी के सक्ति के कारण ही इस सिबलिंग को जीवित सिबलिंग कहा जाता है। जैसे जीवित इंसन बढ़ता है ऐसे ही ये सिबलिंग भी हर सल बढ़ता है। इस मन्दिर के पुजारी के अनुसार इस सिबलिंग का रिष्टा कली जुक से हैं इस सिबिलिंग के उपर की हिस्षा स्वर्ग की तरब बढ़ रहा है जब कि उसके नीचे की भाग पातल लोग की तरब बढ़ रहा है जब ये हिस्षा पातल लोग पहुंच जाएगा तब कली जुक का अंत्थ हो जाएगा इस मंदिर के मांद्याता तो हर सल बढ़ता जा रहा है और भक्तों के भीड भी बढ़ते जा रहा है और हर उपर जटक जो खजरा हुआता है वह इस जीवित सिब्लिंग को देखने जरूर आता है दोस्तो अगर आपके जीवन में इसी सिब्लिंग की कुरुपा से कोई भी चमतकार हुआ हो तो कमेंट् पताई ताकि दूसरे को भी ये सब पता चल सके दोस्तों मतेंगे स्वार सिविलिंग की कुरुपा से आपकी परिवार कुसल मंगल रही यही सुपकामना के साथ वीडियो को लाइक करके चैनल के सब्सक्राइब करना मत भूना नमास्का